आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि फ़ोन में जो सेव्ड वाईफाई है उनको डिलीट कैसे करें। अगर आपने किसी का वाईफाई कनेक्ट किया है, उसके बाद उसका वाईफाई आपने यहाँ से पासवर्ड तो फॉरगेट कर दिया, पर आपके में सेव हो जाता, उसको डिलीट कर दीजिए उसको, वरना दूसरे को पता चल जाएगा कि आपने उसका वाईफाई कनेक्ट किया था। कैसे डिलीट करना है, कैसे क्या करना है, सब कुछ इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। चलिए वीडियो को शुरू करेंगे। सिंपल से क्या करेंगे, नीचे स्क्रॉल करेंगे, स्क्रॉल करने के बाद सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। जैसे हमने सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक किया, यहाँ पे about phone, system app updater, security status, तो यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा कनेक्शन एंड शेयरिंग का। उससे पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, अब दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सिंपल से कनेक्शन एंड शेयरिंग पे हमें क्लिक करना होगा। जैसे हम कनेक्शन एंड शेयरिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं M I share, cost, printing, portable hotspot, V P N, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। ठीक, तो दो चीज़ें हैं यहाँ पे, जैसे नहीं आपको मिल रहा तो यहाँ पे देख सकते हैं वाईफाई का है। सिंपल से हमने वाईफाई पे क्लिक किया। जैसे हम वाईफाई पे क्लिक करते हैं, नीचे देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिलेगा एडिशनल सेटिंग का। जैसे हमने एडिशनल सेटिंग पे क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकते हैं मैनेज सेव्ड नेटवर्क। ठीक, ध्यान दीजिएगा, मैनेज सेव्ड नेटवर्क, सिंपल से मैनेज सेव्ड नेटवर्क पे आपको क्लिक करना है। अब आप यहाँ पे देखेंगे जितने भी वाईफाई से कनेक्ट किया गया था आज तक, देख सकते हैं निकल बेटा, रेडमी सेवन ए, रेडमी वाई टू, टेंडा, तो जैसे ही इनके नज़दीकी में आएगा तो ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा, इसलिए आप फंस सकते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ से इसको डिलीट कर देना है, डिलीट, यहाँ से इसको डिलीट, ऐसे यहाँ पे देख सकते हैं, इसको नहीं करेंगे तो अपना है, इसको यहाँ से डिलीट कर देंगे, इसको यहाँ से डिलीट कर देंगे, इसको यहाँ से डिलीट कर देंगे। अब क्या होगा, अब आप वहाँ पे जाएंगे तो आपको फिर से पासवर्ड डालना पड़ेगा, फिर से कनेक्ट करना पड़ेगा, तब जा कर के आप काम, आपका काम बनने वाला। वरना जैसे मैं आपको उदाहरण दे दूं, किसी आप किसी की गर्लफ्रेंड दो लोगों से फंसी हुई है या फिर दो लोगों से बात करती है, अगर उसके रूम में गया, दोस्त भी उसका है, तो उसके रूम में गया वो गर्लफ्रेंड उसकी और दोस्त के साथ गया तो ऑटोमेटिक कनेक्ट कर लेगा, तो लोग जान जाएंगे। तो इस तरीके से डिलीट कर देना होता है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। धन्यवाद।